तो Hello dosto, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आप गूगल पे की जो transaction history होती है उसे delete करना चाहते हो तो आज की इस वीडियो को देखिएगा। इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं कि गूगल पे की transaction history को आप कैसे delete कर पाओगे। अगर सिर्फ एक ट्रांजैक्शन को delete करना चाहते हो, जैसे कि मान लीजिए आपका सौ ट्रांजैक्शन है, तो सौ ट्रांजैक्शन में से जो आपने दो चार ट्रांजैक्शन को delete करना है तो वो भी मैं आपको बताऊंगा कि सौ ट्रांजैक्शन में से दो चार ट्रांजैक्शन को कैसे delete किया जाता है। अगर आप एक को भी करना चाहोगे तो वहाँ पर एक भी कर पाओगे delete. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो मेरी मोबाइल की स्क्रीन है उसे मैं आपके सामने स्टार्ट कर देता हूँ। जो मेरी मोबाइल की स्क्रीन थी मैंने स्टार्ट कर दिया है, आपको साइड में डिस्प्ले पे दिख रही होगी। अब सीधे जो यहाँ पर गूगल पे ऐप है उसे हम यहाँ पे ओपन करेंगे। गूगल पे ऐप को ओपन करने के बाद इस तरीके से आपके सामने ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। ऊपर कोने में आपकी प्रोफाइल दिख जाएगी। अगर आपने फ़ोटो लगाया होगा तो यहाँ पे दिखेगा, नहीं लगाया होगा तो कुछ और यहाँ पे ऊपर देखिए इस तरीके से दिख जाएगा। तो आपको क्या करना है, ऊपर कोने में क्लिक करना है। जैसे कि यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो इस तरीके से आपके सामने ये सब ऑप्शन आ जाएंगे। तो नीचे आ जाना है स्क्रॉल करके, यहाँ पर सेटिंग का ऑप्शन दिखेगा, ये वाला सेटिंग का जो ऑप्शन दिख रहा है आपको, इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हो तो सबसे यहाँ पर देखिए तीसरे नंबर पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी का। ये जो प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी का जो ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है ना, इसके ऊपर आपको क्या करना है, यहाँ पे ये जो ऑप्शन है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो सबसे ऊपर एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा डाटा एंड पर्सनलाइजेशन का। आपको क्या करना है, डाटा एंड पर्सनलाइजेशन वाले ऑप्शन पे क्या करना है, क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करते हो तो यहाँ पर ब्लू कलर में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पर लिखा हुआ गूगल अकाउंट का, ये ब्लू कलर में आपको देखने को मिल जाएगा। गूगल अकाउंट का ऑप्शन लिखा हुआ आपको दिखेगा यहाँ पे, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो ये क्रोम ब्राउज़र में ओपन होगा। क्रोम ब्राउज़र में ओपन होने के बाद इस तरीके से आपके सामने ऑप्शन आ जाएंगे। देखिए यहाँ पे ये जो ऑप्शन आपको सामने आ रहे हैं तो इस तरीके से ऑप्शन नहीं आएंगे। जब आप फर्स्ट टाइम delete करने के लिए जाओगे तो इस तरीके से ऑप्शन आएंगे। अब यहाँ पर आपकी जीमेल आईडी शो कर दी जाएगी। तो ध्यान दीजिएगा, अगर आपके फ़ोन में एक से ज़्यादा जीमेल आईडी है तो आपको वही जीमेल आईडी यहाँ पर सेलेक्ट करनी है जो आपके गूगल पे अकाउंट में लिंक होगी, तभी आप transaction history को delete कर पाओगे। तो आप उस जीमेल आईडी को सेलेक्ट करिएगा जो आपके गूगल जो गूगल पे अकाउंट है उसमें लिंक होगी, उसी को सेलेक्ट करिएगा। तो चलिए मैं यहाँ पे एक छोटा सा एरो दिया गया है, छोटे से एरो पर मैं क्लिक करूँगा। जैसे ही मैंने उसके ऊपर क्लिक किया तो जो गूगल पे अकाउंट वाले ऑप्शन में जो जीमेल आईडी लिंक है मैंने उसको सेलेक्ट कर लिया है। सेलेक्ट करने के बाद नीचे कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करूँगा। कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करने के बाद आपसे जो आपका स्क्रीन लॉक है वो पूछा जाएगा। अगर आपने पिन डाला है तो पिन डाल दीजिएगा, अगर आपने फिंगर डाला है तो फिंगर डाल दीजिएगा। जैसे ही आप पासवर्ड डाल दोगे अपने स्क्रीन लॉक का तो आपके सामने ये ओपन होके आ जाएगा। तो थोड़ा सा वेट करेंगे, इस तरीके से ऑप्शन आ जाएगा। आपको नीचे आना है आपको, तो यहाँ पर देखिए delete का ऑप्शन दिखेगा ये वाला। तो अभी मैं आपको बता दूं, जैसे कि मान के चलिए अगर आपको किसी एक ही ट्रांजैक्शन को delete करना है तो मान के चलिए जो है किसी एक ट्रांजेक्शन को delete करना है तो मैं यहाँ पे एक क्रॉस का ऑप्शन जो आपके सामने दिख रहा है इसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा तो ये देखिए delete now, ये delete हो चुका है। जो एक रुपये वाला ट्रांजेक्शन था वो delete हो चुका है। यहाँ आप देखिए डिलीटेशन कंप्लीट। आपका जो अगर आप एक को delete करना चाहते हो तो इस तरीके से उस पर क्लिक करोगे क्रॉस वाले बटन पे तो ये delete यहाँ पे हो जाएगा। आपको क्या करना है, गोट it वाले बटन पर नीचे क्लिक कर देना है। आप देखिए यहाँ पर जो एक रुपये वाला ट्रांजेक्शन था वो यहाँ से हट चुका है। अगर मान के चलिए आपको एक साथ पूरी हिस्ट्री delete करनी है ट्रांजैक्शन की तो आपको क्या करना है, यहाँ पे ऊपर एक delete का ऑप्शन दिखेगा। delete वाले ऑप्शन पर जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पर एक ऑलवेज का ऑप्शन दिखेगा। ऑलवेज वाले ऑप्शन पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर जैसे ही ऑलवेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद, ऑलवेज का मतलब होता है कि आपने आज तक जितनी भी ट्रांजेक्शन किए हैं गूगल पे से वो सभी एक साथ delete हो जाएंगे। तो आपको क्या करना है, delete वाले बटन पर अगर आप नीचे यहाँ पर क्लिक करते हुए जो delete का बटन है इस पर क्लिक करते ही आपकी जो पूरी transaction history है वो delete हो जाएगी एक साथ। तो इसी प्रकार से आप गूगल पे की transaction history को delete कर पाओगे। अभी फ़िलहाल में मुझे अपनी हिस्ट्री नहीं delete करनी है ट्रांजैक्शन की, तो अभी मैं नहीं करूँगा। अगर आपको करनी होगी तो आप सीधे ऑलवेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करिएगा और यहाँ पर delete वाले ऑप्शन पर क्लिक करिएगा, आपकी पूरी हिस्ट्री ट्रांजैक्शन का delete हो जाएगी। अगर आप एक एक ट्रांजैक्शन को delete करना चाहते हो तो क्रॉस वाले बटन पर क्लिक करके ही एक ट्रांजैक्शन को delete कर पाओगे। तो मैं आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।